जब जब नीतीश कुमार जी जंगल राज में जाते हैं तब तक यही स्थिति पूरे बिहार की होती है। यहाँ कहीं कानून का राज नहीं है, पूरी तरह कानून का राज समाप्त हो गया है। पिक एंड चूज का मामला चल रहा है, नहीं तो अभी तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, मैं पूछना चाहता हूँ। अगर गिरफ् सवर्णों को टारगेट करके इस तरह की घटना घट रही है और जातीय रंग भी घटना करने वाले देते हैं, जात का नाम लेकर गाली देते हैं, काफ़ी दुखद घटना है, काफ़ी नृशंस हत्या की गई है। देखिए, बिहार के पुलिस की ये स्थिति है कि उनको घटना से कोई मतलब नहीं है, मूक दर्शक बनी रहती है। कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि सरकार के स्तर से कोई प्रेशर रहता है। बिहार में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पुनः जंगल राज आ गया। 2005 से लालू जी पहले कहा करते थे भूड़ा बाल साफ करो, उसी तरह अभी कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है जाति विशेष को। कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री जी को हम चाहेंगे कि वो एक्शन ले, नहीं तो मामला सड़क से सदन तक गूंजे। तक मर नहीं गया ऐसा लगा, तब तक उसे पीटा गया।
Chhapra में लिंचिंग की घटना के बाद लगातार मौजूदा सरकार और कानून व्यवस्था पे सवाल उठ रहे हैं। चूँकि तीन युवक की बेरहमी से पिटाई की गई, उस दौरान एक की मौत हो जाती है, दो अभी भी पटना के निजी अस्पताल में इलाजरत है। मेरे साथ बिहार सरकार के पूर्व मंत्री BJP नेता नीरज सिंह बबलू है। आप परिजनों से मुलाकात की, घायल युवकों से मुलाकात की। सबसे पहले तो आपको क्या लगा कि आखिर ये क्या हो रहा है बिहार में और इस वाकई में इसके पीछे का कारण क्या है?
देखिए, Chhapra में जो घटना घटी है ये काफ़ी दुखद घटना है, काफ़ी नृशंस हत्या की गई है। जैसे पीट पीट करके तीन व्यक्ति को मारा गया और जब तक मर नहीं गया ऐसा लगा तब तक उसे पीटा गया है और एक व्यक्ति को गोली मार के भी चेक किया कि मर गया कि नहीं मर गया। दो व्यक्ति को मरा हुआ मान के फेंक दिया गया, जिसको अस्पताल लाने से वो पता चला कि जिंदा है, लेकिन ज़िंदगी और मौत से वो जूझ रहा है। तो बिहार में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पुनः जंगल राज आ गया। 2005 से पहले वाली स्थिति, जैसे लालू जी पहले कहा करते थे भूड़ा बाल साफ करो, उसी तरह अभी कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है जाति विशेष को, कहीं ना कहीं सवर्णों को टारगेट करके इस तरह की घटना घट रही है और जातीय रंग भी घटना करने वाले देते हैं, जात का नाम लेकर गाली देते हैं। ये काफ़ी दुखद है। ऐसी स्थिति में माननीय मुख्यमंत्री जी को हम चाहेंगे कि वो एक्शन ले, नहीं तो मामला सड़क से सदन तक गूंजेगा।
पुलिस की लापरवाही की बात सामने आई, कहा गया कि अगर पुलिस तुरंत एक्शन में आती तो शायद ये परिस्थिति नहीं बनती जो अभी बनी है।
देखिए, बिहार के पुलिस की ये स्थिति है कि उनको घटना से कोई मतलब नहीं है, मूक दर्शक बनी रहती है। कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि सरकार के स्तर से कोई प्रेशर रहता है कि गिरफ्तारी नहीं करना है, कुछ ऐसा देख करके कि भाई किसको पकड़ना है किसको नहीं पकड़ना है, पिक एंड चूज का मामला चल रहा है। नहीं तो अभी तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, मैं पूछना चाहता हूँ। अगर गिरफ्तारी नहीं हुई तो कुर्की जब्ती निकाल के घर तोड़ते, बुलडोजर चलाते, तो लगता है कि सरकार न्याय कर रही है, कानून का राज है। यहाँ कहीं कानून का राज नहीं है, पूरी तरह कानून का राज समाप्त हो गया है। जब जब नीतीश कुमार जी जंगल राज में जाते हैं तब तक यही स्थिति पूरे बिहार की होती है और पूरे बिहार के लोग देख रहे हैं कि पूरे बिहार में जंगल राज व्याप्त है।
सत्ता में सहयोगी, सत्ता में कई Rajput नेता है, वो मौन है। क्या लगता है कि भाई अब सरकार है इसलिए चुप है, उनको भी कुछ बोलना चाहिए था?
देखिए, कौन मौन है कौन बोल रहे हैं इस पे हमको नहीं बोलना है। घटना घटी है, जांच के लिए लोगों को बोलना चाहिए, घटना पे उंगली आपत्ति जरूर दर्ज करनी चाहिए इसी स्थिति में, क्योंकि घटना किसी समाज का नहीं होता, व्यक्ति के तरफ से इस तरह समाज पर जैसे आघात हुआ है तो सभी लोगों को खड़ा होना चाहिए, बोलना चाहिए।
आप मुलाकात किए, क्या पार्टी और तमाम नेता जो है घटनास्थल पर जाएंगे?
देखिए, मैं व्यक्तिगत तौर पे घटना यहाँ गया पीड़ितों से मिलने के लिए और कल मैं Chhapra भी जाऊंगा पीड़ित परिवार से मिलने के लिए। और बाकी जो जाए नहीं जाए हमको उससे कोई मतलब नहीं, मैं अपना काम कर रहा हूँ, मैं अपना काम करता रहूँगा।
चलिए, नीरज सिंह बबलू थे, साफ तौर पे कहना है कि जो घटना घटी है काफ़ी दुखद है। यहाँ भी मुलाकात की है और घटनास्थल पर जाकर लोगों से बातचीत करेंगे और सरकार से उम्मीद करते हैं कि उचित कार्रवाई और जो मुख्य आरोपी है उनकी गिरफ्तारी जल्द से जल्द हो।